Hello guys, welcome back to my YouTube channel Sneha Dressups में आप सभी का स्वागत है। आज हम स्टेप बाय स्टेप आपको प्लाजो पेंट को सिलना बताएंगे। तो प्लाजो पेंट को सिलने के लिए हम सबसे पहले अपने आसन वाले हिस्से को सिलते हैं। तो ये है हमारा आसन वाला हिस्सा जो कि मैं अब सिल रही हूँ। और इस तरीके से ये मैंने सिल दिया है आसन वाला हिस्सा। इसके बाद में हम दूसरा वाला सिलेंगे। तो जो हमने सिला था वो बैक पार्ट का था और ये है फ्रंट पार्ट का आसन वाला हिस्सा। तो ये हमारे दोनों हिस्से सिल के रेडी हो गए हैं और इसके बाद में हम यहाँ से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे कट कर देंगे। और इसके बाद में ये है हमारा, यहाँ से हाफ लेंगे हम, तो बारह है ये, उसका छः है हाफ। और इन्हीं हिस्सों पर हम छोटी छोटी चुन्नटें लगाएंगे। तो ये है हमारा फ्रंट पार्ट जिसमें हम आगे चुन्नटें लगाते हैं और बैक पार्ट में कोई चुन्नट नहीं लगाते हैं। तो यहाँ से ये हमारी चुन्नटें लग चुकी हैं। तो ये है हमारी प्लाजो पेंट का आगे वाला हिस्सा। और इसके बाद में ये हमने पाँच इंच की एक पट्टी कट की थी, इसको हम प्लाजो पेंट को उल्टा रख के पट्टी को सीधा रखेंगे और इसे जॉइंट कर देंगे इसमें। तो ये हमारी पट्टी जॉइंट हो गई है। यहाँ से एक्स्ट्रा मैंने कट भी कर दी है। और इसके बाद में ये हम सीधा कर लेंगे प्लाजो पेंट को और इसमें फॉर्म लगा के इसको इस तरीके से सिल देंगे। तो आप चाहो तो बैक पार्ट में और आगे वाले फ्रंट पार्ट में दोनों साइड में आप रबड़ डाल सकते हो। तो एक प्लाजो पेंट मैं इस तरीके से सिल रही हूँ, आगे इसमें फॉर्म है और पीछे इसमें रबड़ डालूंगी और आगे वाली मैं सिलूँगी दोनों हिस्सों में रबड़ वाली। तो ये है बैक पार्ट, इसको भी हम इसी तरीके से सिलेंगे। तो इसमें जो पाँच इंच की पट्टी है ये मैंने स्टिच कर दी है। इसके बाद में इस तरीके से इसे फोल्ड करेंगे और जो भी हम अपनी कमर के हिसाब से रबड़ कट करेंगे उसे हम स्टार्टिंग में ही इस तरीके से लगा लेंगे। तो आपका रबड़ डालना नहीं आता हो प्लाजो पेंट में तो आप इस तरीके से सीख भी सकते हो। और यहाँ से आपको रबड़ के ऊपर सिलाई नहीं चलानी है, ओनली कपड़े कपड़े के ऊपर सिलाई चलानी है।
रबड़ को खींचते जाना है। आप अपनी कमर के अकॉर्डिंग रबड़ को कट कर लीजिए। यहाँ से हमारी रबड़ भी डल चुकी है और इसके बाद में इसे थोड़ा खींच के इस तरीके से कर देंगे ताकि कपड़ा चारों तरफ हो जाए और बीच में एक सिलाई लगा देंगे खींच के। तो ये हमारी रबड़ भी डल चुकी है और इसके बाद में इसके ऊपर अपने आगे वाले हिस्से को रखेंगे जो कि हमने आगे वाला पार्ट तैयार किया था और इस पर सीधी सिलाई लगा देंगे साइड वाली। और इसके बाद में हम दूसरी साइड भी इसी तरीके से सिलाई लगा देंगे साइड में। और हमने दोनों तरफ से सिलाई भी लगा दी थी और नीचे नाप के हमने मोरी भी फोल्ड कर दी और साइड वाली सिलाई भी लगा दी है। तो मेरी एक प्लाजो पेंट सिल के रेडी है। अब हम सिलते हैं दूसरी प्लाजो पेंट। तो आप बिल्कुल समझ में आ जाएगा प्रॉपरली कि आप प्लाजो पेंट कैसे सिली जाती है। तो सबसे पहले आसन वाले हिस्से को सिलते हैं। तो ये आसन वाला हिस्सा मेरा सिल गया है। इसके बाद में हम दूसरे वाले आसन वाले हिस्से को सिलेंगे। तो इन पर हम दो दो सिलाई लगा देंगे। तो दो दो सिलाई मेरी लग चुकी है। इसके बाद में हम यहाँ जो हमारा ये आगे वाला पार्ट है यहाँ पे हाफ नाप लेंगे। तो पाँच इंच पर मेरा हाफ आया और यहाँ पे चुन्नट लगा देंगे एक एक।
तो यहाँ से प्लाजो पेंट का चुनट लग के रेडी हो गई है और इसके बाद में प्लाजो पेंट को उल्टा करेंगे और उल्टे को करने के बाद में यहाँ से ये मैंने स्टिच कर दिया है उल्टी साइड में और इसके बाद में इसे सीधा करके हम दोनों साइड में रबड़ डालने वाले हैं। तो मैंने अपनी कमर के हिसाब से ये रबड़ कट कर ली है और इस तरीके से इसमें रबड़ डालेंगे। तो यहाँ से पहले ये सिल लेना है और इसके बाद में इस तरीके से ओनली कपड़े कपड़े के ऊपर सिलाई चलानी है। रबड़ को आपको खींच लेना है आगे साइड इस तरीके से। इस तरीके से मैंने खींच के ये चारों तरफ कपड़ा कर दिया है और इसमें खींच खींच के रबड़ डाल देनी है आपको। तो मेरी रबड़ डल के रेडी हो गई है आगे वाले हिस्से में और इसके बाद में हम फ्रंट पार्ट में रबड़ डालेंगे। तो इसी तरीके से हम जो हमारी पाँच इंच की पट्टी है उसे हम जॉइंट करेंगे। तो ये मैंने जॉइंट भी कर लिया है। इसके बाद में हवा रबड़ डालनी है। तो रबड़ इसी तरीके से डालनी है जैसे कि मैंने पहले डाली थी। पहले यहाँ साइड से सिल लेना है और इसके बाद में कपड़े कपड़े के ऊपर हमें सिलाई लगानी है और रबड़ को आगे खींच लेना है। ध्यान रहे कि रबड़ के ऊपर सिलाई ना लगे, नहीं तो खिंचेगी नहीं फिर। और यहाँ साइड से हम इसे सिल देंगे और इसके बाद में इसे खींच के सीधा कर लेंगे और यहाँ बीच में एक सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ से भी हमारी रबड़ डल के रेडी हुई है। इसके बाद में हम दोनों पार्टों को हम साइड में रख के और सिलाई लगा देंगे। तो ये है मेरी साइड वाली सिलाई। तो हमें सीधी सिलाई लगा देनी है साइड में और इसी तरीके से दूसरी तरफ भी हमें सिलाई लगा के और डबल सिलाई लगा देनी है दोनों साइड में।
तो ये हमारी दोनों साइड सिल के रेडी हो गई हैं। इसके बाद में हम नीचाई का नाप लगाएँगे। तो आपकी जितनी भी नीचाई हो उस तरीके से नीचाई का नाप लगा लें। तो ये मैंने नीचाई का नाप लगा लिया है। इसके बाद में हम इतना ही यहाँ से फोल्ड कर देंगे। तो इसमें कट वगैरह नहीं लगाएँगे, हमें सिंपली प्लाजो पेंट बनानी है। तो ये मेरा नीचे से भी फोल्ड हो गया है और इसके बाद में दूसरा फोल्ड कर लेना है और दूसरा फोल्ड करने के बाद में हमें मोहरी का निशान लगाना है। तो मोहरी है हमारी साढ़े पाँच, तो यहाँ से फिक्स हमें सिलाई लगा देनी है। तो ये मैंने सिलाई लगा दी है। इसके बाद मैं फिनिशिंग के साथ कट भी कर दिया है और इसके बाद में इसमें छोटे छोटे कट लगा देने ताकि हमारी प्लाजो पेंट बीच से उठे ना। और हमारी प्लाजो पेंट सिल के रेडी है। Thank you for watching and keep supporting me.